Mutual fund portfolio designing एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टास्क है आपके फाइनेंशियल प्लानिंग को लेकर के, क्योंकि long term में आपका ये mutual fund average return देगा या फिर बिलो एवरेज देगा या फिर एबव एवरेज रिटर्न देगा, ये सब कुछ डिपेंड करता है आपके portfolio डिजाइनिंग पर। और portfolio बनता है मल्टीपल फंड्स जो कि आपने पिक किया है या फिर सेलेक्ट किया है अपने portfolio में, और एक भी गलत फंड अगर आपने सेलेक्ट कर लिया तो आपके portfolio को long term में निगेटिव तौर पर इंपैक्ट कर सकता है। अगर आप भी अपने portfolio को रिव्यू कराना चाहते हैं तो स्क्रीन पर आपको एक ईमेल आईडी दिख रही होगी, इस ईमेल आईडी के माध्यम से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करेंगे कि जब भी हम कोई फंड सेलेक्ट करते हैं तो क्या गलतियां हमसे हो जाती हैं और 99% जो रिटेल इन्वेस्टर हैं यही गलती दोहराते हैं। तो अंत तक जरूर जुड़े रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं FinoBit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। 99% जो रिटेल इन्वेस्टर होते हैं किसी भी कैटेगरी में जब mutual fund में इन्वेस्टमेंट करना होता है तो फंड को वो कैसे सेलेक्ट करते हैं उसका एक उदाहरण मैं आपके सामने प्रस्तुत करता हूं। स्मॉल कैप कैटेगरी का मैं यहां पर एग्जांपल ले रहा हूं। मान लीजिए कि कोई एक रिटेल इन्वेस्टर है जो कि स्मॉल कैप कैटेगरी का एक फंड सेलेक्ट करना चाहता है, तो वो क्या करता है, गूगल पर या फिर किसी भी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर, यूट्यूब पर वो सर्च करता है कि हाई रिटर्न वाले स्मॉल कैप कैटेगरी के म्यूचुअल फंड्स, और उसमें पिछले एक साल का जो हाईएस्ट रिटर्न प्रोड्यूस करके दिया हुआ है बंधन स्मॉल कैप, वो टॉप पर आएगा, जिसमें लगभग साढ़े इकहत्तर परसेंट का रिटर्न बना करके दिया हुआ दिया हुआ है। एक साल में जो दूसरे नंबर पर है और जो पहले नंबर पर है उसके बीच का रिटर्न का गैप आप देख लीजिए कितना बड़ा गैप है। तो नो डाउट रिटर्न के मामले में ये जो फंड है वो बहुत आगे निकल चुका है बाकी के म्यूचुअल फंड्स में, अगर हम लोग एक साल के रिटर्न की बात करते हैं तो। और 99% रिटेल इन्वेस्टर इस mutual fund में अपना इन्वेस्टमेंट कर देते हैं। ये पहली तस्वीर है। जब आप इस वीडियो के अंत तक जाएंगे और फंड सिलेक्शन में दूसरी तस्वीर आपके सामने आएगी तो आपके सामने एक नया पन्ना खुलेगा कि किस तरीके से ये फंड आपको निगेटिव तौर पर इंपैक्ट कर सकता है long term में। यहां पर मैं बिल्कुल बता दूं कि ये वीडियो इस बात के लिए नहीं है कि कौन सा फंड अच्छा है कौन सा फंड बुरा है, ये सिर्फ और सिर्फ इस बात के लिए है कि फंड सिलेक्शन में आपकी थिंकिंग प्रोसेस क्या रहनी चाहिए। बंधन स्मॉल कैप का परफॉर्मेंस की अगर हम लोग बात करें तो मैं यहाँ पर ऑल पर सेलेक्ट किया हुआ हूँ और रिटर्न देखिएगा ये सिंस इंसेप्शन बयालीस साढ़े बयालीस परसेंट का रिटर्न बना करके दे रहा है। वहीं पर इसी कैटेगरी का दूसरा फंड जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, निपॉन इंडिया स्मॉल कैप, अगर इसके ऑल पर मैं सेलेक्ट करता हूं तो सिंस इंसेप्शन की बात करें तो ये लगभग साढ़े सत्ताईस अट्ठाईस परसेंट का रिटर्न बना करके दे रहा है। तो पहली नज़र में जब हम लोग ऑल पर सेलेक्ट कर रहे हैं तो बंधन स्मॉल कैप चूंकि आपको बयालीस परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न दे रहा है तो कोई भी बंधन स्मॉल कैप को ही चुनेगा। लेकिन आपको ये भी ध्यान देना है कि इनका इंसेप्शन डेट क्या है, यानी कि ये फंड कब से स्टार्ट हुए हैं।
निपॉन इंडिया स्मॉल कैप के सिंस इंसेप्शन की अगर हम लोग बात करें, आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे ये फंड लॉन्च हुआ था एक जनवरी 2013 को, यानी कि लगभग साढ़े ग्यारह साल से ज़्यादा का समय हो चुका है। और इस साढ़े ग्यारह साल में ये आ, मार्केट जब ऊपर था वो फेज भी दिखा हुआ है, और जब मार्केट फ्लैट था वो फेज भी, और जब मार्केट में करेक्शन आया वो फेज भी इस, इसने देखा हुआ है। तो जो रिटर्न इसका लगभग सत्ताईस साढ़े सत्ताईस परसेंट आपको दिख रहा है, वो जब मार्केट ऊपर था, जब मार्केट नीचे था, जब मार्केट फ्लैट था, सबका एक एवरेज निकल गया और ये लगभग साढ़े ग्यारह साल का एवरेज है। ठीक है, साढ़े ग्यारह साल का ये एवरेज है। वहीं पर अगर बंधन स्मॉल कैप की बात करें, आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे बंधन स्मॉल कैप का अगर मैं यहाँ पर आपको इंसेप्शन डेट दिखाने की कोशिश करूँ, <clears throat> आप अपने स्क्रीन पर देखिएगा, ये फंड लॉन्च हुआ था 26 फरवरी 2020 को, 26 फरवरी 2020 को, यानी ये फंड जो है अगर आप देखेंगे लगभग चार से साढ़े चार साल का समय हुआ है। और दूसरे फंड को जो कि निपॉन इंडिया मैंने आपको दिखाया था वो ग्यारह साढ़े ग्यारह साल का समय हो चुका था। तो अब देखिए इनका जो एवरेज है रिटर्न का, जो कि बयालीस परसेंट के आसपास है और इनका सत्ताईस परसेंट के आसपास है, तो इनका जो एवरेज है वो सिर्फ चार साढ़े चार साल का एवरेज है और इनका जो एवरेज है वो ग्यारह साल का एवरेज है। यानी ये भले ही आपको एवरेज में कम रिटर्न दे रहा हो, लेकिन ये लंबे समय का एवरेज है और ये सिर्फ चार साल का एवरेज है जो कि आपको ज़्यादा दिखेगा। और नो डाउट 2020-21 अगर आप लोग देखेंगे, 2020 के कोरोना को अगर आप लोग हटा दीजिए तो उसके बाद से, कोरोना के बाद से लगातार रैली ही देखने को मिली है मिड कैप स्मॉल कैप में। ठीक है, और जबकि ये फंड जो है वो दो हज़ार उन्नीस के कोरोना से पहले भी कई बार गिरावट हो चुकी है, उन सब गिरावट को कम कंसीडर करते हुए ये एवरेज आपको 27 परसेंट का रिटर्न दे रहा है और ये सिर्फ चार साल में इनका एवरेज बयालीस परसेंट है। तो नो डाउट ये लंबे पीरियड में आपको अच्छा रिटर्न बना करके दे रहा है, जबकि ये आपको, और वैसे भी आप समझ लीजिए, जैसे कि अगर आप पिछले चार साल पाँच साल का रिटर्न देखेंगे तो अगर एक फंड एक साल भी अच्छा रिटर्न दे दिया तो वो पूरे एवरेज को ऊपर उठा देगा। जैसे कि अभी मैं बंधन स्मॉल कैप की बात कर रहा हूं तो ये इकहत्तर परसेंट का रिटर्न दे रहा है पिछले एक साल से। तो इनके पाँच साल का जब आप रिटर्न देखेंगे तो वो उस एवरेज रिटर्न को जो पाँच साल का रिटर्न है उसको भी बढ़ा देगा, चार साल का जो रिटर्न है उसको भी बढ़ा देगा, क्योंकि एक साल में इन्होंने बहुत अच्छा रिटर्न बना करके दिया हुआ है। लेकिन इसकी क्या गारंटी है कि एक साल में रिटर्न दिया तो पिछले चार साल में तीन साल में भी ये अच्छा परफॉर्मेंस दिया हो? इसको जानने के लिए आपको rolling return के बारे में जानना बेहद जरूरी है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि rolling return क्या होता है। जैसे मान लीजिए कि हम लोग तो देख लेते हैं कि एक साल में, तीन साल में, पाँच साल में कौन सा फंड ने अच्छा perform किया है, लेकिन एक साल, तीन साल और पाँच साल के ड्यूरेशन में, जैसे मान लीजिए ये फंड लॉन्च हुआ इस डेट पर और अब तक का ये डेटा हमें देखना है, तो हर एक टाइम पीरियड पर हम लोग ये देखें कि एक साल, तीन साल, पाँच साल में इनका रिटर्न कैसा है। क्योंकि हमने तो ये देख लिया कि ये इकहत्तर परसेंट का रिटर्न दे रहे हैं, लेकिन ये लास्ट के एक वर्ष में इकहत्तर परसेंट का रिटर्न दे रहे हैं। अगर यहाँ पर इस टाइम पीरियड पर अगर लास्ट के एक ईयर का रिटर्न देखें, अगर यहाँ पर इस पीरियड पर लास्ट के एक ईयर का रिटर्न देखें, यहाँ पर इस पीरियड पर लास्ट के एक ईयर का रिटर्न देखें, तो हमें एग्जैक्ट पता चल पाएगा कि ये long term में इस प्रकार का परफॉर्मेंस दे रहे हैं या फिर सिर्फ शॉर्ट टाइम में इस प्रकार का परफॉर्मेंस दे रहे हैं। इसके लिए हमें rolling return को चेकआउट करना होगा। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने बंधन स्मॉल कैप और निपॉन इंडिया स्मॉल कैप को सेलेक्ट किया हुआ है। जो ब्लू वाली लाइन है वो बंधन की है और जो ग्रीन वाली लाइन है वो निपॉन इंडिया की है, ठीक है। आप अपने स्क्रीन पर ध्यान से देखिएगा। अगर मैं यहाँ पर rolling return को सेलेक्ट किया हुआ और rolling return को मैं यहाँ पर आ, एक साल सेलेक्ट कर लेता हूँ, एक साल सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। ध्यान से देखिएगा अब यहाँ पर क्या अंतर आएगा। यहाँ पर देख लीजिए, इनका rolling return पिछले एक साल का अगर मैं डेटा दिखाऊं तो ये बंधन का डेटा है जो कि एवरेज आ रहा है पैंतालीस परसेंट और निपॉन इंडिया का जो एवरेज है वो तिरपन परसेंट का है, ठीक है। यहाँ पर मिनिमम जो बंधन स्मॉल कैप गया हुआ है, यहाँ पर ये एक साल कब से कब तक का है आप अपने स्क्रीन पर देखिएगा, ये 25 फरवरी 2021 से लेकर के 19 सितंबर 2024 तक का डेटा है, ठीक है। अब इस टाइम पीरियड में, इस टाइम पीरियड में एक साल का rolling return हमें ये बता रहा है कि कब ये मिनिमम रिटर्न दिया हुआ है एक साल में, तो मिनिमम रिटर्न जो इनका गया था माइनस का दस दशमलव चौवालीस परसेंट गया था बंधन का। वहीं पर निपॉन का जो रिटर्न गया था सबसे कम वो प्लस में था पॉइंट वन थ्री का। तो यहाँ से आपको स्पष्ट हो रहा होगा कि बंधन स्मॉल कैप आपको निगेटिव में बहुत ज़्यादा रिटर्न दे सकता है, जबकि निपॉन इंडिया आपका कभी भी निगेटिव में गया ही नहीं है। इसके साथ ही साथ मैक्सिमम रिटर्न की अगर हम लोग बात करें तो निपॉन इंडिया आपको मैक्सिमम रिटर्न एक सौ तैंतीस परसेंट का बना करके दिया हुआ है और ये जो है एक सौ दस परसेंट का बना करके दिया हुआ है। और 2021 से लेकर के 2024 तक का अगर हम लोग एवरेज निकालें, ध्यान से सुनिएगा, 2021 से 2024 तक के रिटर्न का एवरेज निकालें तो बंधन का जो एवरेज आता है वो 45 परसेंट आता है और निपॉन इंडिया का जो एवरेज आता है वो लगभग चौवन परसेंट का आता है। तो यहाँ से आपके मन में अब जो परसेप्शन बना था बंधन के प्रति कि ये अच्छा फंड है निपॉन की तुलना में, यहाँ से आप आपका परसेप्शन धीरे धीरे चेंज होना शुरू हो जाएगा कि long term में आपको ये फंड ज़्यादा रिटर्न बना करके दे रहा है। इसके साथ ही साथ अगर मैं आपको और इसकी कंसिस्टेंसी दिखाने की कोशिश करूं कि किस प्रकार से ये कौन सा फंड ज़्यादा कंसिस्टेंट है, इसको देखने के लिए आप यहां पर देखिएगा लेस देन जीरो परसेंट यानी कि जीरो परसेंट से आ, कम कौन सा फंड कितने परसेंट बार रिटर्न दिया है, तो आप अपने स्क्रीन पर देखिएगा बंधन ने लगभग साढ़े अट्ठारह परसेंट मतलब कि सौ में से साढ़े अट्ठारह बार, सौ में से अट्ठारह बार ये निगेटिव रिटर्न दिया हुआ है एक साल के, अगर हम लोग rolling return की बात करें तो, और वो rolling return इस टाइम पीरियड में हम लोग काउंट कर रहे हैं, जबकि निपॉन इंडिया ने आपको एक बार भी निगेटिव रिटर्न नहीं बना करके दिया हुआ है। जीरो से दस परसेंट के बीच में अगर रिटर्न की बात करें तो बंधन स्मॉल कैप जो है वो पाँच बार दिया हुआ है और ये बारह बार दिया हुआ है। वहीं पर दस से बीस परसेंट रिटर्न की बात करें तो बंधन आपको पाँच परसेंट और ये जो है ग्यारह बार आपको रिटर्न बना करके दिया हुआ है। बीस से तीस परसेंट की बात करें तो आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, और मोर देन तीस परसेंट, मोर देन तीस परसेंट की अगर हम लोग बात करें तो इस टाइम पीरियड में एक साल के rolling return में अगर हम लोग देखें तो उनसठ बार तीस परसेंट से ज़्यादा रिटर्न दिया है किसने, बंधन ने, और बहत्तर बार तीस परसेंट से ज़्यादा रिटर्न दिया है किसने, निपॉन इंडिया ने। अब यहां से आपका पूरा माइंड सेटअप ही बदल जाएगा कि निपॉन इंडिया जो है वो कंसिस्टेंट परफॉर्मर यहां से बनकर के उभर रहा है बंधन की तुलना में, ठीक है। और आपका जो भी भ्रम था वो मैं आपको यहां पर थोड़ा सा और ज़्यादा ओपन करने की कोशिश करता हूँ।
rolling return data मैंने आपको बताया कि मान लीजिए ये टाइम पीरियड है और इसके बीच में हमने ये अलग अलग साल का टाइम पीरियड है। हमने क्या देखा कि पिछले एक साल में बंधन जो है वो टॉप परफॉर्मर है और इकहत्तर परसेंट का रिटर्न बना करके दे रहा है। अगर हम लोग इस पॉइंट पर पिछले एक साल का डेटा देखें, इस पॉइंट पर पिछले एक साल का डेटा देखें या फिर इस पॉइंट पर पिछले छः महीने का डेटा देखें, तीन महीने का डेटा देखें, तो हमें और ज़्यादा एग्जैक्ट डेटा पता चलेगा। आप अपने स्क्रीन पर देखिएगा, यहाँ पर देखिए 28 जून 2024 का मैं डेटा यहाँ पर सेलेक्ट किया हुआ हूँ। तो बंधन स्मॉल कैप जो है पिछले एक साल में इकहत्तर परसेंट का रिटर्न, वहीं पर निपॉन छप्पन परसेंट का रिटर्न दे रहा है। यहाँ तक क्लियर हो गया। और इस डेट में तीन साल का रिटर्न भी आप देख पा रहे होंगे, तो यहाँ से आपको बंधन का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा लग रहा होगा। थोड़ा सा मैं और नीचे जाता हूँ, थोड़ा सा मैं आप नीचे चलिएगा, अब आप देखिएगा यहाँ पर अगर हम लोग 2023 में चलते हैं, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर देखिए ये जो है 28 जून 2024 का डेटा है, 31 मार्च 2024 का डेटा है, 22 दिसंबर 2024 का डेटा है और एक साल में बंधन हमेशा टॉप पर रहा है। लेकिन जैसे ही थोड़ा सा टाइम पीरियड को अब और मैं पीछे ले जाता हूं, अब यहां पर देखिएगा मैं आ चुका हूं 29 सितंबर 2023 को, 29 सितंबर 2023 को, तो बंधन का जो परफॉर्मेंस है वो एक साल में 33 परसेंट का रिटर्न दिया हुआ है, वहीं निपॉन ने सैंतीस परसेंट का रिटर्न दिया हुआ है। 15 जून 2023 को अगर आप देखें, इसका और देख लीजिए, तीन साल में बंधन का परफॉर्मेंस इतना है और इसका इतना है। अगर 15 जून 2023 को देखें तो बंधन का जो परफॉर्मेंस है एक साल का वो 24 परसेंट है और निपॉन का जो परफॉर्मेंस है वो 36 परसेंट है। और तीन साल में भी अगर आप देखेंगे तो निपॉन कहीं आगे आपको दिख रहा होगा। बंधन का अगर 31 मार्च 2023 का डेटा देखें तो इसने एक साल में निगेटिव रिटर्न बना करके दिया है साढ़े पाँच परसेंट का, जबकि निपॉन इंडिया आपको साढ़े छः परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दे रहा है। वहीं पर तीन साल का अगर आप बंधन देखें और तीन साल में अगर आप निपॉन इंडिया देखें तो बहुत ज़्यादा अंतर आपको दिखेगा गैप में, निपॉन इंडिया कहीं आगे है इससे। वहीं पर अगर मैं आपको तीस दिसंबर 2022 का डेटा दिखाऊं, 30 दिसंबर 2022 का, तो पिछले एक साल में इस फंड ने, बंधन ने आपको निगेटिव साढ़े पाँच परसेंट का रिटर्न दिया हुआ है, जबकि निपॉन इंडिया ने लगभग पौने आठ परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया हुआ है। ठीक है, इससे पहले इसका डेटा अवेलेबल नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये फंड 2020 का ही है, इससे पहले इनका डेटा अवेलेबल नहीं है, इस वजह से आ, तीन साल, पाँच साल, दस, सात साल और दस साल का डेटा अवेलेबल नहीं है। अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं जून 2022 में, तो इस फंड ने, बंधन ने निगेटिव में रिटर्न दिया हुआ है और निपॉन इंडिया ने साढ़े आठ परसेंट पॉजिटिव में रिटर्न दिया हुआ है। अगर 30 मार्च 2022 का डेटा दिखाऊं तो बंधन से कहीं ज़्यादा परफॉर्मेंस आपका निपॉन इंडिया स्मॉल कैप का आ रहा है। इससे थोड़ा सा और बैक मैं ले चलता हूं आपको, ठीक है, ताकि और ज़्यादा तस्वीर आपके सामने आए। आप अपने स्क्रीन पर देखिएगा, हम लोग आ चुके हैं इकतीस दिसंबर 2021 को, और जो बंधन था वो साढ़े बावन परसेंट का रिटर्न दे रहा है और निपॉन इंडिया आपको लगभग साढ़े चौहत्तर परसेंट का रिटर्न दे रहा है। अगर हम लोग बात करें 30 सितंबर 2021 को, तो निपॉन इंडिया एक साल में 80 परसेंट का और निपॉन इंडिया बानवे परसेंट का रिटर्न दे रहा है। बंधन आपको 80 परसेंट और निपॉन इंडिया साढ़े बानवे परसेंट। अगर हम लोग बात करें 30 जून 2021 को, तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे बंधन 100 परसेंट का दे रहा है और निपॉन इंडिया 108 परसेंट का दे रहा है। इसके बाद भी अगर आप देखेंगे तो निपॉन से कहीं ज़्यादा माफ़ कीजिएगा, बंधन से कहीं ज़्यादा रिटर्न निपॉन इंडिया का अच्छा आ रहा है। तो अगर आप rolling return को देखेंगे तो और ज़्यादा तस्वीर आपको साफ होगी कि अलग-अलग टाइम फ्रेम में, अलग-अलग सिचुएशन में कौन सा फंड अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो no doubt Bandhan small cap ने पिछले एक साल में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, इकहत्तर परसेंट का, लेकिन क्या ये वाकई में अच्छा फंड है? ये चीज़ें हमें rolling return से पता चलती है, इनका कंसिस्टेंस कैसा है परफॉर्मेंस को लेकर के, कंसिस्टेंसी कैसी है इनकी परफॉर्मेंस को लेकर के, जो कि निपॉन इंडिया में ज़्यादा दिख रही है कंसिस्टेंसी, वो कि बंधन स्मॉल कैप में आपको नहीं देखने को मिलेगी। ठीक है, तो अगर आप केवल एक साल का डेटा देख करके आ रहे हैं तो ये आपका गलत स्ट्रेटेजी है, क्योंकि हो सकता है कि फंड मैनेजर ने जो स्टॉक्स पिक किया हो पिछले एक साल, वो इस समय रैली में हो, वो इस समय मोमेंटम में हो, तो अच्छा रिटर्न बना करके दे रहे हैं। लेकिन जब रैली खत्म होगी, जब मोमेंटम खत्म होगा, तो ये फंड बहुत तेजी से गिरेगा भी, और हो सकता है कि जब मार्केट नीचे जा रही हो, करेक्शन पीरियड में जा रही हो, तो ये फंड आपको निगेटिव रिटर्न भी दे, देने लगे, जो कि आपको मैंने रोलिंग डेटा के हिसाब से दिखाया। मैं ये कतई भी नहीं कह रहा हूँ कि Bandhan small India small cap जो है वो बेकार फंड है, नहीं, लेकिन किस तरीके से आपका माइंड सेटअप होना चाहिए जब आप फंड को सेलेक्ट करते हैं, वो चीज़ें मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। तो केवल यूट्यूब पर, गूगल पर या फिर अन्य किसी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर जिस भी फंड को आपको सजेस्ट किया जाता है, वो जरूरी नहीं है कि वो फंड आपके लिए अप्रोप्रिएट हो। हो सकता है कि long term में आपको निगेटिव रिटर्न भी देखने को मिले। तो इन सभी चीज़ों से आपको अवेयर होना चाहिए और कैसे आपको फंड सेलेक्ट करना चाहिए, वो चीज़ें मैं आपको समझा रहा था। आपको स्क्रीन पर जो भी ईमेल आईडी दिख रहा है, इस पर आप अपना portfolio सेंड कर सकते हैं रिव्यू कराने के संदर्भ में। आपको ये वीडियो कैसा लगा comment के माध्यम से जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ।